हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Oppo K10 5G में और Oppo F21 Pro 5G में। देखते हैं कि बेस्ट कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात की जाए डिस्प्ले से, ओप्पो के टेन में है six point fifty six inch की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है। ओप्पो F twenty one pro में ही six point forty three inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और इसमें आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। और ओप्पो के टेन में है नाइनटीन हर्ट्ज़ का। डिस्प्ले क्वालिटी में ओप्पो के टेन बेस्ट है। प्रोसेसर की बात की जाए तो ओप्पो के टेन का है मीडियाटेक का डायमेंसिटी आठ सौ दस का। सी पी यू है two point four gigahertz octa core, six nanometers का फिनफेट, जी पी यू है जी सत्तावन का। Oppo F twenty one pro का है स्नैपड्रैगन का six ninety five, C P U है two point two gigahertz octa core, six nanometers का फिनफेट और प्रोसेसर क्वालिटी में Oppo F twenty one best है। बैक कैमरा की बात की जाए तो ओप्पो के टेन का है डुअल मेन कैमरा फोर्टी एट का, ओप्पो एफ ट्वेंटी वन का है ट्रिपल मेन कैमरा सिक्सटी फोर का और फ्रंट कैमरा है सोलह का। ओप्पो के टेन का है फ्रंट कैमरा एट का और कैमरा की क्वालिटी में Oppo F twenty one pro best है। बैटरी लाइफ की बात की जाए तो ओप्पो के टेन में है पाँच हज़ार एम एच की और Oppo F twenty one pro में है साढ़े चार हज़ार एम एच की। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात की जाए दोनों में सेम है थर्टी थ्री वाट, दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दोनों स्मार्टफोन में मिल जाता है। दोनों में ट्रिपल सिम नहीं मिलती, वारंटी है एक साल की। रैम दोनों में सेम है आठ जी बी की, मेमोरी दोनों में सेम है एक सौ अट्ठाईस जी बी की। दोनों में ही आपको एंड्रॉयड ट्वेल्व मिलता है अपने अपने यू आई के साथ में। प्राइस की बात की जाए तो ओप्पो के टेन का है प्राइस सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, Oppo F twenty one pro का है प्राइस छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है, अगर आपका बजट है कम तो आप ओप्पो के टेन के साथ जा सकते हो, नहीं तो आप Oppo F twenty one pro भी ले सकते हो, बेस्ट है।